Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कुमार सिंह। आज मैं आपको पांच ऐसी कंपनी बताऊंगा जो अगले दिवाली तक 400-500 परसेंट का रिटर्न बना के दे सकता है। आप अगर एक डेढ़ लाख रुपया लगाना चाहते हो मुहूर्त ट्रेडिंग के दिन, तो इन पांचों कंपनी में आप लोग एक डेढ़ लाख रुपया लगा सकते हो। सभी के सभी मल्टी बैगर स्टॉक है, जिसमें अगर पैसा बनेगा तो बहुत ही तेजी से बनेगा, तो खरीदारी कीजिएगा। मुहूर्त ट्रेडिंग एक घंटे के लिए होता है, छह पंद्रह में मार्केट खुलेगा और सात पंद्रह में मार्केट बंद हो जाएगा। तो चलो मैं वीडियो शुरू करता हूं। तो सबसे पहले मैं जिस कंपनी को चूज किया हूं उसका नाम है प्रिंस पाइप। मुझे लगता है कि ये कंपनी आने वाले एक डेढ़ सालों में दो तीन सौ परसेंट रिटर्न बना के दे सकता है, चार सौ परसेंट रिटर्न बना के दे सकता है। फंडामेंटल वाइज बहुत ही स्ट्रांग कंपनी है और एक मल्टी बैगर स्टॉक है, बहुत बड़ा मल्टी बैगर स्टॉक है। 20-25 सालों में, 30 सालों में एक लाख परसेंट रिटर्न बना के दे सकता है। तो आप इस कंपनी को हल्के में बिल्कुल ही मत लीजिएगा। काफी सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि प्रिंस पाइप कब चलेगा, प्रिंस पाइप कब चलेगा। तो भैया ये स्टॉक जब चलेगा ना तो आप खरीद नहीं पाओगे, लिख के रख लीजिएगा। जब ये स्टॉक चलेगा ना तो आप खरीद नहीं पाओगे। पाइप एंड फिटिंग का धंधा कभी बंद होगा ही नहीं। और कंस्ट्रक्शन सेक्टर की कंपनी में तेजी है। मैं खुद भी इस कंपनी में पैसा लगा के रखा हूं और भी मैं लगाऊंगा। एस्ट्रल पाइप जैसी कंपनी को मैं बहुत पहले से खरीद रहा हूं। प्रिंस पाइप एस्ट्रल पाइप के जैसा रिटर्न बना के देगा। तो आप लोग खरीदारी कीजिए। 25-30 साल के लिए PORTFOLIO बना रहे हैं, 10 सालों के लिए PORTFOLIO बना रहे हैं, 2-3 सालों के लिए PORTFOLIO बना रहे हैं, तो भैया आपके PORTFOLIO में प्रिंस पाइप का शेयर होना ही चाहिए। और ये स्टॉक अगर नहीं चलता है तो आप लोग परेशान बिल्कुल ही मत होइए। कई बार ऐसा होता है कि अच्छी कंपनी होने के बावजूद वो स्टॉक चलता ही नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि खराब कंपनी है। BAJAJ FINANCE का शेयर कई बार मुझे परेशान किया। BAJAJ FINANCE में ओएफएस आया तो 6-7 महीने स्टॉक बिल्कुल भी नहीं चला। मैं खुद परेशान हो गया था 2017 में, क्योंकि हमें आदत लगी हुई थी कि BAJAJ FINANCE चलेगा ही। लेकिन भैया ऐसा होता नहीं है रियल लाइफ में। आप अगर खरीद के बैठे रहोगे ना तभी जाके पैसा बनेगा। तो प्रिंस पाइप को खरीद के बैठे रहिए, एस्ट्रल पाइप जैसी कंपनी को खरीद के बैठे रहिए। और आपके PORTFOLIO में पहले से ये स्टॉक है तो एक भी शेयर सेल मत कीजिए, बल्कि और भी पैसा लगाइए। और अगर आपको डर लगता है तो भैया शेयर मार्केट में पैसा बिल्कुल ही मत लगाइए, क्योंकि भैया डर का कोई इलाज नहीं है। प्रिंस पाइप में आपका पैसा कब नहीं बनेगा, जब इस कंपनी का धंधा बंद हो जाएगा, लोग पाइप एंड फिटिंग खरीदना बंद कर देंगे। आप कहीं भी चले जाइए, प्रिंस पाइप का आपको सामान मिल जाएगा, पाइप एंड फिटिंग मिल जाएगा। प्रिंस पाइप का डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बहुत ही बढ़िया है, एस्ट्रल पाइप का डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बहुत ही बढ़िया है। आप कहीं भी चले जाओ, प्रिंस पाइप का आपको सामान मिल जाएगा, एस्ट्रल पाइप का सामान मिल जाएगा। Prince pipe and fitting limited अब तक किस टाइप से रिटर्न बना के दे चुका है वो मैं आप लोग को दिखाना चाहूंगा। तो भी यहाँ पे 10 साल का रिटर्न नहीं शो करेगा, 3 साल का रिटर्न नहीं शो करेगा, क्योंकि इस कंपनी का आईपीओ जो आया था वो दिसंबर 2019 में आया था। एक सौ अठहत्तर रुपए के प्राइस पे आया था। तो देखो ये कंपनी वन ईयर में कितना रिटर्न बना के दिया है। तो देखो वन रिटर्न है वो 222.74% रिटर्न है, सेंसर रिटर्न है 48.46% रिटर्न है। और मैं एक बात बताना चाहूंगा, कोविड 19 में इस कंपनी में अच्छा खासा करेक्शन हुआ था, एस्ट्रल पाइप में अच्छा खासा करेक्शन हुआ था। कई लोग मुझे कमेंट करते थे कि सर मेरा एस्ट्रल पाइप में पैसा डूब गया, अब मैं क्या करूं? तो भैया आपका पैसा तभी डूबता है ना जब वो कंपनी खत्म हो जाती है। करेक्शन होने से किसी कंपनी का धंधा कभी बंद होता ही नहीं है। तो इस बात को समझने की कोशिश कीजिए। ईयर टू डेट में देख लो, ईयर टू डेट में एक सौ बावन पॉइंट एटी टू PERCENT है, सेंसो टन है 25.17% है। तो भैया ये कंपनी 2021 में एक सौ बावन PERCENT रिटर्न बना के दे चुका है। वन मंथ में देख लो भाई, वन मंथ में 9.11% है, सेंसो टन है 1.71% है। वन वीक में देख लो, वन वीक में 4.20% है, सेंसो टन है माइनस टू पॉइंट ट्वेंटी फोर PERCENT है। वन डे में minus zero point sixty five PERCENT है, सेंसो टन है माइनस जीरो पॉइंट फोर्टी थ्री PERCENT है। तो आप लोग प्रिंस पाइप में पैसा लगाइए, ये एक मल्टी बैग स्टॉक है जिसमें आपका पैसा बनना तय है। और मैं इस कंपनी पे लगातार वीडियो बना रहा हूं, बहुत जल्द प्रिंस पाइप में ब्रेकआउट होने वाला है और जब ब्रेकआउट होगा तो आप खरीद भी नहीं पाओगे। रिलैक्सो फुटवेयर में ब्रेकआउट हो चुका है, कल ही मैं वीडियो डाला हूं और ब्रेकआउट फेल भी होता है भाई तो कोई दिक्कत नहीं है रिलैक्सो फुटवेयर जैसी कंपनी में। और रिलैक्सो फुटवेयर में आप लोग एसआईपी कीजिए, बहुत जल्द रिलैक्सो फुटवेयर का प्राइस सोलह सत्रह सौ रुपया हो जाएगा।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस स्टार्ट किया हूँ, जिनको भी PORTFOLIO क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे Contact Number दे रखा हूँ, टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा PORTFOLIO बना के देने का। कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
दूसरी जो मैं कंपनी चूज किया भाई उसका नाम है येसो इंडस्ट्री। ये केमिकल सेक्टर की कंपनी है और मुझे लगता है कि येसो इंडस्ट्री बहुत जल्द लार्ज कैप कंपनी बन सकती है। शेयर का प्राइस पंद्रह बीस हजार भी हो सकता है और वो भी बहुत ही जल्द, डेढ़ से दो सालों में येसो इंडस्ट्री का प्राइस पंद्रह बीस हजार भी हो सकता है। तो आप लोग इस कंपनी में पैसा लगाइएगा और पहले से पैसा लगा के रखें तो एक भी शेयर सेल मत कीजिए। और इस समय केमिकल सेक्टर कंपनी में अच्छा खासा करेक्शन भी हो चुका है। कई सारी कंपनी में 20%, 25%, 30% का करेक्शन हो चुका है और बहुत सारे लोग परेशान भी हो रहे हैं। तो देखो भाई, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। DEEPAK NITRITE कोई खराब कंपनी नहीं है, आरती इंडस्ट्री कोई खराब कंपनी नहीं है, एल्कल माइंस, बालाजी माइंस कोई खराब कंपनी नहीं है। ये सब एक मल्टी बैग स्टॉक है और जिस कंपनी में पैसा बहुत ही तेजी से बनता है उसमें भैया करेक्शन भी होता है और आप लोग को इसके लिए तैयार भी रहना चाहिए। आप पहले ये तो देखिए कि DEEPAK NITRITE कहां से कहां चला गया, एल्कल माइंस कहां से कहां चला गया डेढ़ से दो सालों में ही, बालाजी माइंस कहां से कहां चला गया। आप लोग ये सब कभी नहीं देखते हैं, बस आप लोग करेक्शन देखते हैं। मैं DEEPAK NITRITE पे दो सौ पचहत्तर रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूं और स्टॉक तीन हजार रुपए तक चला गया था। मेरा DEEPAK NITRITE में टारगेट जो है वो पचहत्तर सौ का है और भैया पचहत्तर सौ रातों रात नहीं होगा, समय लगेगा। स्टॉक बहुत ही तेजी से ऊपर गया था तो करेक्शन भी होगा, और ऐसा कभी नहीं होता है भाई कि स्टॉक चलता ही रहेगा, करेक्शन भी होगा। आप अभी पैसा लगाए हैं तो आपका पैसा एक डेढ़ साल बाद बनेगा। जो लोग DEEPAK NITRITE में एक डेढ़ साल पहले पैसा लगाए, बालाजी अमाइंस में एक डेढ़ साल पहले पैसा लगाए, छह महीने पहले पैसा लगाए, एक साल पहले पैसा लगाए, आज जो पैसा बना रहे हैं, आप अभी पैसा लगाएंगे, आपका पैसा एक डेढ़ साल बाद बनेगा। तो इंतजार कीजिए, तुरंत रिटर्न नहीं मिलता है। येसो इंडस्ट्री लिमिटेड अब तक किस टाइप से रिटर्न बना के दे चुका है वो मैं आप लोग को दिखाना चाहूंगा। तो भी यहाँ पे 10 साल का टर्न नहीं शो करेगा, क्योंकि इस कंपनी का आईपीओ जो आया था वो 19 मार्च 2018 को आया था, 100 रुपया के प्राइस पे आया था और ये कंपनी बीएसई एसएमई के प्लेटफॉर्म पर लिस्ट हुई थी। तो देखो ये कंपनी तीन साल में कितना रिटर्न बना के दिया है। तो देखो तीन साल में रिटर्न है वो एक हजार एक सौ सैंतालीस पॉइंट सिक्सटी टू परसेंट रिटर्न है, जो कि बहुत ही अच्छा रिटर्न माना जाएगा। सेंसो रिटर्न है seventy point seventy two percent return है। और भैया मैं इस कंपनी पे फर्स्ट टाइम वीडियो एक सौ सतासी रुपए के प्राइस से बनाया था और उस समय से ये स्टॉक चल ही रहा है, हाई पे हाई लगा ही रहा है। आप लोग ने अगर पैसा लगाया होगा तो आपका पैसा बन रहा होगा। वन ईयर में देख लो भाई, वन ईयर में सात सौ छप्पन पॉइंट ट्वेंटी वन परसेंट है, सेंसो रिटर्न है forty eight point forty six percent है। ईयर टू डेट में सात सौ अठारह पॉइंट सेवेंटी फाइव परसेंट है, सेंसो रिटर्न है twenty five point seventeen percent है। तो भैया ये कंपनी 2021 में 718 परसेंट रिटर्न बना के दे चुका है और, और भी रिटर्न बना के देगा।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस स्टार्ट किया हूँ, जिनको भी PORTFOLIO क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे Contact Number दे रखा हूँ। टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा PORTFOLIO बना के देने का। कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
तीसरी जो मैं कंपनी चूज किया भाई उसका नाम है ग्रीन पैनल। ये भी एक बहुत बड़ा मल्टीबैगर स्टॉक है जिसमें आप लोग का पैसा बहुत ही तेजी से बन सकता है। साल में 200, 300, 400, 500 परसेंट रिटर्न बना के दे सकता है। तो आप लोग मुहूर्त ट्रेडिंग के दिन इस कंपनी में पैसा लगा सकते हो। और जब से मैं बताया हूं ये स्टॉक भैया चल ही रहा है। तो तीन दिन पहले इस कंपनी में ब्रेकआउट भी हुआ था। ग्रीन पैनल कोई बहुत बड़ी कंपनी नहीं है। आप यहाँ पे मार्केट कैप देख सकते हो, 4778 करोड़ का मार्केट कैप है। ये कंपनी आगे चल के लार्ज कैप कंपनी भी बन सकता है। और भैया ये कंपनी रिटर्न ही बना के दे रहा है। आप यहाँ पे रिटर्न देख सकते हो, वन ईयर का रिटर्न जो है वो तीन सौ पचासी पॉइंट एटी सेवन परसेंट है, जो कि बहुत ही अच्छा टर्न माना जाएगा। सेंसो टर्न है 48.46% टर्न है। ईयर टू डेट में देख लो, ईयर टू डेट में 209.64% टर्न है। सेंसो टर्न है 25.17% टर्न है। वन मंथ में देख लो भाई, वन मंथ में 20.12% टर्न है। सेंसो टर्न है 1.71% टर्न है। वन वीक में 11.42% टर्न है। सेंसो टर्न है माइनस टू पॉइंट ट्वेंटी फोर परसेंट है। और भैया एक ब्रेकआउट शेयर है, बहुत जल्द ग्रीन पैनल का प्राइस छह सात सौ रुपया हो जाएगा, तो पैसा लगाइएगा। चौथी जो मैं कंपनी चूज किया भाई उसका नाम है एपीएल अपोलो स्टील पाइप आने वाले पांच दस सालों में, पंद्रह सालों में लार्ज कैप कंपनी बन जाएगी, निफ्टी फिफ्टी का हिस्सा हो जाएगा। आप लोग ने अभी तक अगर पैसा लगा के नहीं रखा है तो आप लोग एपीएल अपोलो स्टील पाइप में पैसा लगाइए और थोड़ा ज्यादा पैसा लगाइए। इस कंपनी का डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी बहुत ही बढ़िया है और ट्राइको पे पैसा लगाइए, दोनों ही अच्छी कंपनी है और मैं इन दोनों कंपनी पे लगातार वीडियो बना रहा हूं। एपीएल अपोलो ट्यूब लिमिटेड अब तक किस टाइप से RETURN बना के दे चुका है वो मैं आप लोग को दिखाना चाहूंगा। तीन साल में देख लो भाई, तीन साल में पांच सौ छियासी पॉइंट फिफ्टी फाइव PERCENT RETURN है, सेंस RETURN है seventy point seventy two percent RETURN है। वन ईयर में देख लो भाई, वन ईयर में एक सौ पैंसठ पॉइंट ट्वेंटी सेवन PERCENT RETURN है, सेंस RETURN है forty eight point forty six percent RETURN है। ईयर टू डेट में देख लो, ईयर टू डेट में ninety one point twenty six percent RETURN है, सेंस RETURN है twenty five point seventeen percent RETURN है। तो आप लोग एपीएल अपोलो ट्यूब लिमिटेड में पैसा लगाइए, बहुत ही अच्छी कंपनी है। पांचवी जो मैं कंपनी चूज किया हुआ है उसका नाम है गैलेक्सी बेरिंग लिमिटेड। ये जो कंपनी है भाई वो बेरिंग बनाती है और बेरिंग वाली कंपनी में पैसा बनेगा तो आप लोग पैसा लगा सकते हैं। और एक मल्टी बैगर स्टॉक है जिसमें आप लोग दस पंद्रह हजार रुपया पच्चीस हजार रुपया लगा के छोड़ सकते हो। और अभी ये बहुत छोटी कंपनी है भाई, आपको मैं मार्केट कैप दिखा देता हूं। तो यहाँ पे देख सकते हो एक सौ नौ करोड़ का मार्केट कैप है, लेकिन यही कंपनी अगर मिड कैप बन जाती है तो सोच लो आप कितना बड़ा पैसा बना लोगे। तो दस पंद्रह हजार रुपया लगाने में कोई दिक्कत नहीं है, इतना भैया आप लगा सकते हो। अब कई लोग बोलेंगे कि गैलेक्सी बेरिंग में पैसा डूब जाएगा, यशो इंडस्ट्री पे मैं जब वीडियो बनाया था तो दो ढाई सौ करोड़ का मार्केट कैप था, तो कई लोग मुझे कमेंट करते थे कि यशो इंडस्ट्री में पैसा डूब जाएगा। और दस पंद्रह हजार रुपए लगाने में भाई कोई दिक्कत नहीं है, आपका जाएगा तो कितना जाएगा, जो आप इन्वेस्टमेंट किए दस पंद्रह हजार रुपए लगाए हैं, आप अगर दस पंद्रह हजार रुपए का मोबाइल खरीदते हो वो कितना दिन चलता है, एक आध साल, ज्यादा से ज्यादा दो या तीन साल चलता है, इससे ज्यादा नहीं चलता है। तो दस पंद्रह हजार रुपए लगाने में कोई दिक्कत नहीं है।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस स्टार्ट किया हूँ, जिनको भी PORTFOLIO क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे Contact Number दे रखा हूँ। टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा PORTFOLIO बना के देने का। कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
छोटी कंपनी है तो छोटा इन्वेस्टमेंट कीजिए, क्या दिक्कत है। और यहाँ पे RETURN भी देख लो भाई, तीन साल का RETURN है वो तीन सौ बीस PERCENT है, तो अच्छा खासा RETURN ही बना के दे रहा है। वन ईयर में RETURN देख लो, वन ईयर में एक सौ बारह पॉइंट एटी सेवन PERCENT RETURN है। ईयर टू डेट में देख लो, ईयर टू डेट में ninety eight point forty eight percent RETURN है। तो आप लोग पैसा लगाइए गैलेक्सी बेरिंग में, छोटी कंपनी है तो छोटा इन्वेस्टमेंट कीजिए।
अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो लिंक आप लोग को वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ZERODHA और UPSTOX का। UPSTOX में Demat account ओपन करना बिल्कुल ही फ्री है, कोई भी चार्जेस आपको नहीं लगेंगे। जो भी लोग मेरे लिंक से Demat account ओपन कराएंगे उनको इंटरडे टिप्स फ्री में दिया जाएगा। अगर फिर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बटन प्रेस करना, बेल बटन प्रेस नहीं करोगे तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल नहीं पाएगा। आप लोग क्वालिटी कंपनी पैसा लगाएं तभी जाके आपका पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में। धन्यवाद।